Hey, hello guys, welcome to my channel Let's Study with Creative Ideas and this is Simran. Today we are going to discuss about a chapter 7 Rain की exercise from book Marigold, book NCERT class 2nd. तो let's start our today's video. हम hindi explanation पहले वाली वीडियो में देख चुके हैं। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक डाल दूंगी, आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी exercise को। Question answer. Question number first, where does the rain fall? जो बारिश की बूंदें हैं, जो बारिश है, वो कहाँ आकर गिरी? Answer, rain falls all around, यानी कि जो बारिश है वो हर जगह गिरी। On field, on tree, on umbrellas and ship, यानी कि खेत पर भी, पेड़ पर भी, छाते पर भी और जहाज पर भी। What do people use when it rains? लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, क्या यूज़ करते हैं जब बारिश होती है? तो इसका answer तो आप सभी को पता होगा कि people use umbrellas when it rains. लोग छाता यूज़ करते हैं जब बारिश होती है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा लेट्स टॉक। तो गाइज आप लोग भी मुझे अपने इन क्वेश्चंस के answer कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि what do you do in rain day, आप क्या करते हो जब बारिश का दिन होता है तो आप क्या करते हो। तो बेसिकली मैं जो पेपर के बोट्स वगैरह बनाती हूँ उनको पानी में तैराती हूँ। तो I make boats of paper and float them on water. अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग क्या करते हैं। ओके, question नंबर सेकेंड है, how do you keep yourself dry in rain? बारिश के टाइम पे आप अपने आप को जो सूखा कैसे रखते हैं? तो कॉमन सी बात है, ये तो सभी करते होंगे कि by wearing raincoat and holding an umbrella. Raincoat पहन के और अम्ब्रेला को हाथ में पकड़कर I keep myself dry in rain, मैं अपने आप को बारिश से बचा के रखती हूँ। Do do you like to play in water? Guys seriously मुझे पानी में खेलना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। So yes I like to play in water. आप भी मुझे कमेंट करके बताना कि आपको पानी में खेलना पसंद है या नहीं। Question number four, say what thing lives in water. अब आपको बताना है कि पानी में क्या क्या चीज़ें रहती हैं। तो answer हो गया फिश यानी कि मछली, फ्रॉग मेंढक, क्रैब यानी कि केकड़े, डक यानी कि बतख और काफ़ी सारी चीज़ें और जो हैं एक्सेट्रा लिव इन वाटर। इसके बाद आता है हमारा let's listen. Question first, have you heard the sound of rain? क्या आपने कभी बारिश की आवाज़ सुनी है?
ऑफ कोर्स सी बात है, हमने सुनी है। तो yes I have heard the sound of rain. Question number two, what sound does the rain make on umbrella? जब बारिश की बूंदें छाते पे आके पड़ती हैं तो वो कैसा साउंड देती हैं? The rain make the sound of tip tip on the umbrella. जब बारिश आके गिरती है तो टिप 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 साउंड करता है ना, वही साउंड लिखा है मैंने कि tip tip. Question number third, what sound does the rain makes on the leaf of tree? पत्तों पे जब आके गिरती है, जो पेड़ के पत्ते हैं तो उन पे कैसा साउंड करती है? उन पे भी से, सेम होता है, लेकिन उन पर टुप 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 आवाज़ करती है ना। तो मैंने लिखा है the rain makes the sound of tup tup on the leaves of the tree. What sound does the rain make on the windows? Make this sound yourself. आपको क्या करना है कि विंडोज़ पे कैसे साउंड बनाती है, अब वो आप लोग खुद बनाएंगे। इसका answer आपको लिखना नहीं है, मतलब लिखना है लेकिन आप लोग बनाएंगे उसका answer. तो उसका answer क्या होगा? चुप चुप, मतलब जब अगर अगर मतलब कांच का है तो एक अलग सा साउंड होता है, चुप मतलब ट्यूब ट्यूब ऐसे करके साउंड होता है। तो मैंने वही लिखा है the rain makes the sound of tup tup on the window. उसके बाद आता है आपका now write the what fifth and sixth cloud did. जो पांचवें और छठे क्लाउड्स हैं वो क्या कर रहे हैं? As the little cloud came closer laughing, जो फिफ्थ जो पांचवा क्लाउड है वो हंसते हुए पास में आता है, ठीक है। और जो दूसरे क्लाउड्स है वो भी क्या करते हैं, उनको ज्वाइन कर लेते हैं। और सिक्स क्लास जो सिक्स वाला क्लाउड है वो बोलता है, as the six cloud spoke of white and blue, white and blue के बारे में बोलता है, और जो अदर क्लाउड्स है वो भी उनको ज्वाइन कर लेते हैं। उसके बाद आता है हमारा टॉपिक वर्ड फन। आपको वर्ड फन करना है, यानी कि जो आपको यहाँ दिए हुए हैं, जो चीज़ें आपको गिवन है आपको बताना है। जैसे कि ये इमेज है तो इस इमेज से हमें क्या पता लग रहा है कि क्या है ये, स्नो। तो आपको यहाँ फिल करनी है स्नो की स्पेलिंग कुछ इस तरीके से। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे S N O W snow. अब इसको देखो, ये लग रहा है हमें हवा, तो आपको स्पेलिंग फिल करनी है wind, W I N D wind. उसके बाद अगर हम जाएं तो ये हमें लग रहा है क्या, बादल, यानी कि cloud, C L O U D cloud. इस पे जाएंगे, ये हमें लाइट लग रही है यानी कि बल्ब लाइट, तो L I G H T light, ठीक है। ये देखो ये गंदगी है यानी कि डस्ट, तो D U S T dust, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं, ये देखो मून है यहाँ पे, तो M O O N moon. What is it, star, तो S T A R star. अब देखो ये क्या है, सन, तो यहाँ पे क्या स्पेलिंग आ जाएगी आपकी, सन की स्पेलिंग आ जाएगी, तो एस यू एन, सन। ये देखो ये आग जल रही है यानी कि हीट, एच ई ए, उसके बाद आ गया आपका टी यानी कि हीट। उसके बाद है what would you see this pigs in your language, now label the picture in English. ये चाँद है तो हम चाँद को क्या बोलते हैं, सूरज को क्या बोलते हैं, क्लाउड को क्या बोलते हैं और सितारे को क्या बोलते हैं। तो चाँद को मून, सूरज को सन, बादल को क्लाउड, सितारे को स्टार। उसके बाद है कि आपको यहाँ पे फिश टैंक दिया हुआ है, इस फिश टैंक को देखिए आपको थ्री सेंटेंसेस बनाने हैं। तो फर्स्ट सेंटेंस हो गया कि I see many fishes in the swimming, sorry I see many fishes, fish swimming in the water. जो काफ़ी सारी जो फिशेज हैं वो क्या कर रही हैं, तैर रही हैं। I see lot of green plants in the water, हमें दिख रहा है यहाँ पे ग्रीन प्लांट है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है ना। तो I can also see stones at the bottom of the fish tank. ये देखो यहाँ पे दिख रहा है ना हमें स्टोन्स है, ये सारे, ये सारे स्टोन्स है। तो हमें ये सारी चीज़ें क्या दिख रही हैं फिश टैंक में दिख रही है। और इसी तरीके से हमारे वाला question भी होता है फिनिश। अब लेट्स सिंग वाले question में क्या करना है आपको कि जो इन है, इनसे जितने भी वर्ड राइम कर रहे हैं उन्हें आप में रेड कलर करना है, ठीक है। उसके बाद जितने भी आपके डाउन वाले हैं, मतलब, अ, जो डाउन से राइम कर रहे हैं उनमें आपको येलो कलर करना है, ठीक है। आप लोगों को करना है येलो कलर। उसके बाद जितने नॉट से बन रहे हैं, जितने भी आपके जो कलर है वो नॉट से बन रहे हैं, आपको उनमें करना है ब्लू कलर, ठीक है। तो जैसे कि हमारा इन से बनेगा pin, spin, tin and fin. ये चारों वर्ड्स हमारे किसके हैं जो, अ, कंबाइन कर रहे हैं वो हैं इन से। तो ये सारे किसके हैं राइमिंग वर्ड्स हमारे इनके। तो हमने इन पे क्या कर दिया, हमने इन पे अपना शो कर दिया रेड कलर। उसके बाद आ गया आपका डाउन। डाउन के साथ साथ आपका क्या हो जाएगा, डाउन का हो जाएगा आपका brown, crown, drown, crown, frown and grown, ठीक है। उसके बाद आ, आ गया आपका नॉट, कि नॉट के साथ साथ आपकी क्या क्या चीज़ें आ जाएँगी। तो नॉट में आ जाएगा आपका dot, spot, hot, cot and pot. तो मैंने आपको यहाँ पे अच्छे से दिखाने के लिए यहाँ पे आपको कलर करके शो कर दिया है कि कौन किसका राइम है, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की तरफ।
जो कि है लेट्स राइट। आपको क्या करना है, इन पिक्चर्स को देख के आपको river, pond, sea and lake जो है आपको फिल करना है। तो आपको हमें क्या दिख रही है, फर्स्ट हमें शी जो शिप है वो दिख रही है, सेकंड में माउंटेन्स दिख रहे हैं, थर्ड में डक और फोर्थ में फ्रॉग। तो फर्स्ट question क्या है हमारा, the ship is sailing on the, जो शिप है वो कहाँ चल रही है, कॉमन सी बात है सी में चलती है, तो हमने answer लिख दिया sea. The dash flows from the mountain, क्या बह रही है, जो हमारी माउंटेन्स है, जो पर्वत है, वहाँ वहाँ से क्या बह रहा है, रिवर, तो हमने answer डाल दिया river. The duck is swimming in the dash, जो, जो डक है वो कहाँ स्विम कर रहा है, लेक में, तो हमने answer डाल दिया lake. The frog lives in dash, जो फ्रॉग है वो कहाँ रहता है, पॉन्ड में, तो हमने answer डाल दिया पॉन्ड। और इसके साथ हमारा ये question भी होता है फिनिश और वीडियो भी होती है finish. Guys, if you like my video please like, subscribe and share. और next video तक keep learning, stay safe, thank you.